Hari Ghash Hari Sabjiyan.
मेम साहब, सिंचाई का पानी आज भी नहीं आया। सब्जियों के पौधे एकदम मुरझा गए हैं।
बूढ़े माली ने शिकायत की। और माँ, बाहर लॉन की घास भी पीली पड़ गई है, गीता बोली। माँ, घर में तो पानी आ रहा है, उसी से सिंचाई कर लेते हैं, संजय ने सुझाव दिया। नहीं नहीं, वह पानी पीने और घर के काम के लिए है, उसे घास और कियारियों में नहीं दे सकते हैं, गीता और माँ ने मना किया।
लेकिन मेम साहब, पौधे सूख रहे हैं।
तो सूखने दो, क्या कर सकते हो? पीने के पानी की वैसे भी इतनी कमी हो रही है, माँ बोली। उदास माली बाहर चला गया। दूसरे दिन सुबह गीता और संजय रसोई घर में अपना टिफिन लेने गए। रसोई घर में बर्तन धुल रहे थे। सारा गंदा पानी नाली से बाहर आ रहा था। उसके बाद काम वाली ने एक बाल्टी पानी फर्श पर डालकर फर्श धोना शुरू कर दिया। सारा पानी नाली के रास्ते बाहर जा रहा था। दीदी देखो कितना पानी है। अगर इतना पानी हमारे पौधों और घास को मिल जाए तो वे फिर हरे भरे हो जाएंगे। हाँ, तुम ठीक कहते हो, गीता बोली। और माली काका भी खुश हो जाएंगे। दूसरे दिन छुट्टी थी। जब रसोई घर की सफाई शुरू हुई तो गीता और संजय रसोई घर के पिछवाड़े, जहां रसोई घर का पानी गिरता था, गए। पानी की मोटी धार रसोई घर की नाली से निकलकर बड़ी नाली में जा रही थी। संजय, अगर हम एक मोटा पाइप रसोई की नाली में लगाएं और पाइप का दूसरा सिरा सब्जियों की क्यारियों में ले जाएं तो सारा पानी क्यारियों में जाएगा, गीता उत्साहित होकर बोली। और दीदी, बाथरूम से भी ढेरों पानी बड़ी नाली में बहकर बाहर चला जाता है। हम मोटा रबड़ का पाइप वहां भी लगा सकते हैं। वह पाइप बाहर घास में लगा देंगे तो घास में भी पानी पहुंच जाएगा। बच्चों को गैरेज के कबाड़ में ढूंढने पर पाइप मिल गया। पाइप का एक सिरा रसोई की नाली में लगाकर देखा।
पाइप लगाते ही संजय चिल्लाया, हुर्रे! अब चलो दूसरा सिरा क्यारियों तक ले चलते हैं, गीता बोली। दूसरा सिरा मुश्किल से क्यारियों तक पहुंचा। माली काका यह देखकर खुशी खुशी क्यारियों में नाली बनाने लगे। मां से कहकर उन्होंने एक और मोटा पाइप बाजार से मंगवा लिया और उसे बाथरूम की नाली में लगा दिया। अब लॉन की घास में भी पानी पहुंचने लगा। सूखे पौधों की हरियाली लौट आई और सूखी घास भी हरी दिखने लगी। माली बोला।
बेटा, Jal Hi Jeevan Hai.